आज हम बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होने वाले Kurkure की रेसिपी लेके आए हैं। इन कुरकुरों को बनाने के लिए हमें ना ही मैदे की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही बेसन की और ना ही चावल के आटे की ज़रूरत पड़ेगी। बिना मैदा, बिना चावल के आटे के हम ये Kurkure बना के तैयार कर लेंगे। अगर आपके बच्चे ज़्यादा बाहर के पैकेट वाले Kurkure खाते हैं तो आप इस रेसिपी के अनुसार आप उनको Kurkure बना के घर पे दे सकते हैं। ये Kurkure बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। इसके लिए एक मिक्सी के जार के अंदर हम एक कप सूजी ले लेंगे। सूजी को हम पीस के पाउडर बना लेंगे। इस तरीके से हमने पाउडर बना लिया है। इसमें थोड़े-थोड़े सूजी के दाने रह जाते हैं, बस इतना ही हमें रखना है। और इसे एक खुले बर्तन के अंदर निकाल लेंगे। आधा छोटा चम्मच हम इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। आप चाहे तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं बिल्कुल थोड़े से। और तीन चम्मच हमने इसके अंदर रिफाइंड ऑयल डाला है। आप चाहे तो घी या बटर भी ले सकते हैं। और रिफाइंड ऑयल को और काली मिर्च को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे गुठलियों को फोड़ते हुए। जैसे सारी गुठलियाँ फूट जाए तो हम इसे हाथों से मिक्स करेंगे और मुट्ठी बांध के देख लेंगे। अगर मुट्ठी बनती है तो ठीक है, वरना थोड़ा सा ऑयल और डाल देंगे। और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका सॉफ्ट डो बना के तैयार कर लेंगे। सूजी का हमें सॉफ्ट डो ही बनाना है, क्योंकि जैसे जैसे सूजी फूलती है तो ये हार्ड हो जाती है। सूजी पानी को ऑब्जर्व कर लेती है, जिससे आटा कड़क हो जाता है। इसलिए हमें आटे को सॉफ्ट ही रखना है, ताकि जैसे ही हम इसे रेस्ट के लिए रखें तो आटा जिस तरीके का हमें चाहिए उस तरीके का आटा तैयार हो। सूजी का डो लग चुका है। सूजी के डो को हम ढक के पंद्रह मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। तब तक हम मसाला तैयार कर लेंगे। ये हमने एक पैकेट मैगी मसाला लिया है, आप चाहे तो नूडल्स मसाला भी ले सकते हैं। मैगी मसाले को हम एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे। अब इसके अंदर हम चाट मसाला डाल देंगे आधा छोटा चम्मच, और आधा चम्मच हम इसमें अच्छे कलर के लिए लाल मिर्च डाल लेंगे, कश्मीरी वाली। कश्मीरी लाल मिर्च से Kurkure तीखे नहीं होते हैं और अच्छा सा कलर आ जाता है कुरकुरों का। इस मसाले को साइड में रखेंगे और आटे को पंद्रह मिनट के बाद हम ढक्कन हटा के चेक करेंगे। जैसा हमें आटा चाहिए था वैसा आटा तैयार हुआ है। अब आटे को ऑयल लगा के हम मसल मसल के चिकना कर लेंगे। डो को हम किचन प्लेटफॉर्म पर अच्छे से मसल के रोल करते हुए छोटे-छोटे पीसेस में कट करके तैयार कर लेंगे।
डो को हम बराबर तीन भागों में कट कर लेंगे। अब एक एक को उठा के इसकी लोई बना के तैयार करेंगे। इस तरीके से हमने लोई बना ली है और लोई को हम अच्छे से बेल लेंगे ऑयल लगा के। जिस तरीके से हम रोटी बनाएँगे उस तरीके से हम आटे को अच्छे से बेल लेंगे। हमें ना ज़्यादा मोटा आटे को रखना है और ना ज़्यादा पतला बेलना है। इन कुरकुरों को आप आपके मनपसंद शेप में बना के तैयार कर सकते हैं। चारों तरफ से किनारे को अच्छे से बराबर बेलना है, कहीं से मोटी पतली नहीं रहनी चाहिए किनारे। पहले आटे को स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे। इसके लिए हम एक नाइफ से चारों तरफ से थोड़ा-थोड़ा आटा कट करके निकाल लेंगे। साइड से जो आटा कट करके हमने निकाला था उस आटे को हम आटे के अंदर मिला लेंगे ताकि आटा वेस्ट ना हो। और फिर हम पतले पतले बीच में से और कट लगा लेंगे इस तरीके से। सारे कुरकुरों को हम ट्रायंगल शेप में कट करेंगे। इस तरीके से छोटा-छोटा ट्रायंगल्स हम कट करके रखेंगे। इस तरीके से ट्रायंगल्स में कट किए हुए Kurkure बहुत ही ज़्यादा दिखने में सुंदर लगते हैं। ये लीजिए, हमने सारे कुकीज़ को इस तरीके से कट करके प्लेट के अंदर रख लिया है। अब एक कढ़ाई के अंदर हमने तेल पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और गरम तेल के अंदर हम एक एक करके सारे Kurkure डाल देंगे। गैस की आंच हम मीडियम ही रखेंगे। हमें एक साथ सारे Kurkure नहीं डालने हैं वरना ये आपस में चिपक जाएंगे। इन्हें एक एक करके ही हम गरम तेल के अंदर डालेंगे। जैसे जैसे कुरकुरों को हम तेल के अंदर डालेंगे वैसे वैसे ये फूल के ऊपर की ओर आने लगते हैं और ये बिल्कुल मार्केट जैसे बनके तैयार होते हैं और बच्चों को बहुत ही ज़्यादा ये पसंद होते हैं। इन कुरकुरों को आप एक्स्ट्रा बना के रखते हो तो ये एक दिन के अंदर ही ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि ये Kurkure बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होते हैं। इन्हें फ्राई करते समय गैस की आंच हम मीडियम रखेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से अंदर तक क्रिस्पी होएंगे। इन कुरकुरों को फ्राई करने के लिए हमें सात से आठ मिनट का समय लगा है। बहुत ही कम समय में ये Kurkure तैयार हो जाते हैं सिक्के। बीच-बीच में कुरकुरों को हम चलाते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ से समान सिके। जैसे इस तरीके से इनका कलर चेंज हो जाए तो हम इन्हें एक छलनी के अंदर निकाल लेंगे। इन कुरकुरों को आप चाय के साथ सर्व कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये चाय के साथ।
सारे कुरकुरों को हम एक खुले बर्तन के अंदर निकालेंगे ताकि ये क्रिस्पी बने। अगर इन्हें हम ढक देते हैं तो ये सॉफ्ट हो जाते हैं और इनमें कुरकुरों का टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आता है। इसलिए हमें इसे खुले बर्तन के अंदर ही निकालना है और जब तक ये पूरी तरीके से ठंडे ना हो जाए, जब तक हमें इन्हें खुला ही रखना है। ये हमारे बहुत ही टेस्टी Kurkure बनके तैयार है। इसी तरीके से हम दूसरे वाले Kurkure भी फ्राई कर लेंगे। इन्हें एक प्लेट के अंदर हम सर्व कर लेंगे। इन्हें निकालने के बाद हमने जो मसाला बना के तैयार किया था, वो मसाला इसके ऊपर हम डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे इनका फ्लेवर और भी अच्छा बने। मैगी मसाला डालने के बाद ये बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होते हैं और बिल्कुल मार्केट के जैसे बनके तैयार होते हैं। ये Kurkure बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनके तैयार हुए हैं। इन्हें मैं तोड़ के दिखाती हूँ। आप सुन सकते हैं, आपको आवाज़ से ही पता चल रहा होगा कि कितने Kurkure बनके तैयार हुए हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।